सभी शुरताओं को अजय दीग बादवा का नमस्ते कहते हैं कि मनुष्य को भगवान जो सबसे वड़ा उपहार दिया है उसमें से एक है हसना मनुष्य हस सकता है हम सब हस सकते हैं ठाके लगा सकते हैं मुस्कुरा सकते हैं जानवरों को ये भगवान ने नहीं दिया है आपके किसी किसी जानवर को कभी भी आप मुस्कुराते ठाके लगाते या हसते नहीं देखेंगे तो ये जो अश्रिवाद है ये भगवान ने सिर्फ हम मनुश्यों को दिया है इसका मतलब है कि भगवान ये चाहते हैं कि हम लोग जियन में सदा मुस्कुराते रहें, हसते रहें, ठाके लगाते रहें मैंने कई बर देखा है कि लोग मुस्कुराना छोड़ देते हैं, बहुत लोग जोर से हसना छोड़ देते हैं कई बर समाज बाधा आ जाती है कि जोर से हसना खासकर स्वाजिनी जरूंपर जोर से हसना अच्छा नहीं है कई बर और और लड़कियों को बोला जाता है कि तुम सब के सामने हसो मत जुपचाप रहो उनको ठाके लगाने की पर्मिशन भी नहीं दी जाती है हम भी बच्चों को सिखाते हैं कि तुम जोर जोर से ठाके मत लगाओ पर मेरे विचार से जब आप दोस्तों के साथ बैठे हैं जब आप ऐसी जगा बैठे हैं जहां पर आप हस सकते हैं जोर से हस सकते हैं ठाके लगा सकते हैं जरूर लगाईए हाँ मैं ये नहीं बोलना हूँ कि अपने बॉस के साथ आप कमरे में बैठे हैं चेंबरा बैठे हैं आफिस की मीटिंग लग चल रही है और जोर जोर से हसना चालू कर दे बॉस नराज हो जाएगा पर मुस्कुराहट तो आपने चेहरे पर रखी सकते हैं मैं ये भी नहीं बोलता कि सड़क पर चलते समय जब आपका बॉस या आपके सीनियर आपके साथ नहीं है तब भी जोर जोर के ठाके लगाईए अगर आप चलती है पर जोर जोर के हसना चालू कर देंगे तो लोग आपको पकड़के पागल खाने में बद कर देंगे पजब आपकेले हैं जब दोस्तों के साथ हैं मित्रों के साथ हैं परिवार के साथ हैं जब कोई अच्छा चुटकुला बोला गया कोई अच्छा काम हुआ कोई अच्छी बात हुई कोई आपके घर में कोई अच्छी घटना घटी किसी बच्चे ने किसी आपके परिवार क सदस ने कोई सफलता हासिल की, कोई खुशी आई, तो हंसिये, मुस्कुराइए, और संभव हो, तो चुटकलों पर, और या अच्छी बातों पर जोड से ठाके भी लगाईए, इसका एक benefit भी है, पर आया देखा गिया कि जो लोग मुस्कुराते हैं, उनको बिमारियां कम होती है, उनको blood pressure, sugar की बिमारी कम होती है, ऐसा कई शोधों में पाया भी गिया है, दूसरी बात है, कि जो लोग मुस्कुराते हैं, उनके skin, चेहरे का जो तवचा है, वो भी अच्छी रहती है, उनके चेहरे पर जल्दी जुरियां नहीं पड़ती हैं, वो जल्दी बूड़े नहीं होते हैं, तो इसलिए मेरे विचार से हम सब को ये निन्ने लेना चाहिए, कि जीवन में जब भी मौका मिलेगा, हम दोस्तों के साथ समय गुजारेंगे और हसेंगे, हम ठाके लगाएंगे, हम मुस्कुराएंगे, ऑफिस में या कहीं भी आपने देखा होगा, कि जब अगला वेक्ति आप पर बहुत जूर गुसा कर रहा है, अब आप उसमें शांत रह जाईए, आप मुस्कुरा के छमा मांग लिजिए, तो अगले का गुसा भी शांत हो जाता है, मेरे साथ नीजी जीवान में भी हुआ है, मैं सड़क पर कार चला रहा था, दो-ती बार ऐसा हुआ है पिछले 10-12 सालों में, कि मेरी कार से सामने वाली बाइक को हलका सा, हलका सा धक्का लग गया, वो गिर गया, पर उसके बाद, जब वो मुस्कुराहा मेरे पास आया, तो मैंने हलका सा मुस्कुराते हुखा कि सौरी, गल्ती उसकी थी, पर मैंने सौरी बोल दिया, वो मुस्के मुस्कुराहाट पर सब बार, 100% टाइम ही हुआ ही हुआ, फिर वो भी मुस्कुराहा कि बोला कि ठीक असर चाहिए, अब लग गया तो क्या करें, अगर मैं नहीं मुस्कुराता, मैं उससे शमा नहीं मांगता, तो बात बिगड जाती हो सकता है, इसमें वो मेरा कुछ शारीरिक नुकसान भी करता, और वो में से पैसे तो लेता ही, तो आईए हम आज से ये निन्ने लें, कि हम गुस्सा ना करें, और जब भी भगवान हमें मौका दे, हम मुस्कुराएं जुरू, खुशी बनाएं, ठाके लगाएं, एक बात याद रखिएगा, जिस चीज को हम करते हैं, करते ही, कि म करते हैं,